मुम्रा के मेक कमपनी के पास एक कार हाथसे में चार लोगों के घायर होने की खबर सामने आई है जिसमें से एक की हालत बेहधी नाजुक बनी हुई है यहाथसा कल करीब तीन बज़े के आसपास में हुआ है सर्विस सेंटर के सामने एक काले रंग की कार सर्विस सेंटर पर आकर खड़ी होती है जिसमें से दो लोग कार से उतर कर सर्विस सेंटर में आते हैं उसके फौरन बात वापस जा कर कार का बूनट खोल कर कार में कुछ ठीक गया जाता है उसके बाद कार की स्टेरिंग पर एक शक्स जाता है और ये कार पीछे की तरफ अचानक तेजी से जाने लगती है इस दोरान वहाँ से गुजर रहे चार लोग इस कार की चपेट में आ जाते हैं यहादसा इतना भयानक था कि दो लोगों को कार रोट पर बने डिवाइडर से ले जाकर टक्कर मार देती है इस हादसे में मुम्रा बाइपास पर कैलाश गिरी इलाके के रहने वाले तीन लोग आबिद हुसेन तीस वर्सिये का हाथ फैक्चर हुआ है जबकि अकबर अंसारी 44 वर्सिये कार और डिवाइडर के बीच में दब गए थी जिनने साइन होस्पिटल में भरती कराया गया है इनके सर में काफी चोट लगी है और पेट का ऑपरेशन भी हुगा है मगर हालात नाजुक बनी हुई है वही इसके एक साथी सत्तार को भी मामुली रूप से चोट लगी है और एक चोथा युवक है जिसका नाम मोहमद अनस है जो में कमपनी के पास एक चाई की दुकान में काम करता है इसका हाथ भी फैक्चर हुआ है वही कार जो लोग सर्विस सेंटर पर लाए थे वह कार को वही छोड़ कर फरार हो गए है इस पूरे भयानक हाथ से के सम्बंध में मुम्रा पुलिस की तरफ से मिली जानकारी की अनुसार अभी तक FIR दर्ज नहीं हुआ है पुलिस ने बताया है कि इस पूरे मामले की तहकीकात की जा रही है और जल्द ही FIR भी दर्ज किया जाएगा और उसके बाद गारी को पकड़कर के उठाया तो मैं थोड़ा साँ चल रहा था तो हलका निकला में बहाए अजिए लग तो कुछ जानी नहीं रही एकडम से पैर हदो उनका उइसी पहला रहा है उनको गारी में बढ़ा के ले करके लिए अभी आपको भी मार लेगी क्या फैक्चर बटाया मेरे को पूरा यह हाथ जो है ना हाथ पुरा यह है पुड़ा यह हो गया है अंदर से पैसे बहुत बहुता लग गया और आपके भाई के अभी क्या अभी मेरे भाई के बारे में बहुत हो सिरियस एक दम उनका कुछ यह नहीं सकते कैसा क्या तरुक्छाल कि कांचा हाई यह सब्सक्राइब हो तक कंडिशन ठीक नहीं कंडिशन बिल्कुल बड़ा-बर नहीं है उ झाल झाल